मुंबई के बुरुली पच्छिम में कक्ची प्रिमियर ग्राउन में श्री केवी ओ बुरुली कांदियुली सोचल फोरम की तरफ से रंगारंग सत्वारा कारेकम का आयुजन किया गया इस कारेकम में मुख्य अतिती के रुप में भाना भाई मगनलां थरोड नीरू बान वेलजी भाई गोगरी की उपस्तिती रही इस मौके पर कक्ची समाज के हजरों की संक्या में लोग उपस्तिते इस कारिक्रम का मुख्य उद्देश कोरोना महामारी के बाद एक साथ लाना था इस रंगा-रंग प्रोग्राम में उत्तम छेडा ने लोगों को अपने गाने को साथ मंत्र मुद्द कर दिया इस मौके पर कच्छी समाज के लोगों द्वारा किये गए सामाजी कार्यों को देख कांदीवली सोस्यल ग्रूप कच्छी विसा ओस्वार बोरीवली कांदीवली सोस्यल ग्रूप में इस पोग्राम एरेंज किया था एरेंज किया था कि जो सिनियर सिटिजन बोरीवली और कांदीवली एरिया में रहते हैं उनको मनौरंजन के लिए आपस में बिल जुल के बा एजेड हो गए हैं जिसके पास खाना बना पनाने का कुछ सदवड नहीं है और बना नहीं सकते हैं असारी कंडिशन के लिए इनको घर बैठे टीपीन की विवस्ता की जाई है जिसमें फुल डायेट इनके घर पे पहुंचा दिया जाता है कम चे कम हर महीने चार जार से पांच जार लोगों के घर पे टीपीन जा रहा है और पोगरम बहुत अच्छा हो गया यह हमारा पहलाई प्रोगरम था यह इस टाइप का और आगे अभी करते ही रहेंगे करोना के बाद इतनी बड़ी संख्या में लोगों कठा करना बढ़ी बात है जो दो सालों तक घर में बंद पड़ी थे एक एड गई और समझो की 36 गंटे में बुक हो गया तो किस तरह का मैसेज दना चाहेंगे समाज को देखो समाज का ही हम लोग को बहुत सपोर्ट है और हम समझ का काम कर रहे हैं कि अब इत्र है काफी संख्या में लोग उपस्तित हैं आज के जो कारेकर में संख्या ही आई और यह कारेकर नों हुआ उसका मेहन तो हमारे डातासरी और जो आने वाले यह दोनों को हम बहुत बहुत सुक्रिया बानते हैं लगड़ान के बाद इतनी बड़ी संख्या में भाग लेना और लास तक बैठे रहना वाले अच्छे थे तो आदमी लोग को उठने का दिल ही नहीं हुआ यहां बैठे रहा है ताइम तरह नौ बज़ेगा तो भी दत बच गया आगे किस तरह का प्रोग्राम करने वाले हैं आगे हम अभी सोच साथ की लिए को जो रहे हमारे को जो हमारे तरह वाली वाली नया साल हुआ उसमें जो हुआ तो आशाड़ी बीच के अपर बोग्राम बहुत बढ़े साथ क्या अधि च्छेरा का का वे जबर्दत रहा बहुत संक्य संख्या में लोग रहे हैं और लास्ट सब्सक्राइब ब सत्वारों का मीनिंग होता है तुगेधरनेस कम्यूनिटी में तुगेधरनेस की जो उद्दात भावना लानी है वो इसका उद्देश्था और इस प्रोग्राम में हम लोग ने जो सोशिल एक्टिविटी हमारी सब 5 साल से कर रही है उसके बारे में जागरुत्तर लाना और उ अपने साथ देखा होगा प्रोग्राम में किस तरह से रिश्पोन्स रहा था और्यंस का इसने इनवाल हो गएते हम लोग मंज हम जो करता है उनके साथ यूंका जोahr प्रतिसाथ मिला जिस तरह से हमारी एक्टिविटी को सपोर्टC current मिला है हमारी सेनियर सीटिजंस और अब समाज के अलग अलग इस्जु जो अभी वल्तमान परिस्तिति में जो प्रस्ण है उसके बारे में रखते हैं उनका शिनियर सिटीजन के लिए टिफिन का एनजमेंट शिनियर सिटीजन को एक कमपणी देने के लिए उनके पास सामने से इन्वीटेशन लेके हम उन्हें मि कर दो कर दो